परिचय। सुमित ने गणित के टेस्ट में पूरे अंक प्राप्त किए हैं। वो अपने माता-पिता को ये बात तुरंत ही बता देना चाहता है। जैसे ही वह घर पहुंचता है, वह अपनी मां को उनके कार्यालय में फोन करता है। उसके बाद वह अपने पिता को फोन करने का निर्णय करता है। तभी उसे याद आता है कि उसे उनका मोबाइल नंबर याद नहीं है। अतः वो अपने पिता का मोबाइल नंबर लेने के लिए फिर से मां को फोन करता है, लेकिन वह एक बैठक में व्यस्त हैं और उसका फोन नहीं ले सकती। सुमित के पास अपने पिता का शाम तक प्रतीक्षा करने के सिवा कोई विकल्प नहीं है। तब उसे समझ में आया कि संख्याएं कितनी महत्वपूर्ण होती हैं। इस पाठ में हम संख्याओं के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। आओ सीखें। भारतीय संख्या पद्धति की सहायता से संख्याएं लिखना, अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति के प्रयोग से संख्याएं लिखना, गिनतारा यानी एबकस की सहायता से गणना करना, संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखना, किसी संख्या के किसी अंक का स्थानीय मान जानना, शब्दों में दी गई संख्याओं का अंकों में बदलना, संख्याओं की तुलना करना, संख्याओं को आरोही और अवरोही क्रम में लगाना, आवर्ती गिनती बताना। भारतीय संख्या पद्धति। भारतीय संख्या पद्धति में किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक को एक समूह में और उसके पहले के सभी अंकों को दो दो के समूह में वर्गीकृत करते हैं। एक हजार को लिखते हैं एक शून्य शून्य शून्य। दस हजार को लिखते हैं एक शून्य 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 शून्य। अब संख्या चार पांच छह सात आठ पर ध्यान दें। अब संख्या पैंतालीस हजार छह सौ अठहत्तर पर ध्यान दें। भारतीय संख्या पद्धति में इसे पैंतालीस हजार छह सौ अठहत्तर लिखेंगे। इस संख्या को पैंतालीस हजार छह सौ अठहत्तर पढ़ेंगे।
भारतीय संख्या पद्धति में इसे चार, पाँच, छह, सात, आठ लिखेंगे। इस संख्या को पैंतालीस हज़ार छह सौ अठहत्तर पढ़ेंगे। एक अन्य संख्या पर गौर करें। आठ, शून्य, नौ, सात, आठ। इसे भारतीय संख्या पद्धति में आठ, शून्य, नौ, सात, आठ लिखेंगे और अस्सी हज़ार नौ सौ अठहत्तर पढ़ेंगे। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में संख्याओं को दाएँ से शुरू करके तीन तीन के समूह में वर्गीकृत करते हैं। एक हज़ार को लिखते हैं एक शून्य शून्य शून्य। दस हज़ार को लिखते हैं एक शून्य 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 शून्य। एक सौ हज़ार को लिखते हैं एक शून्य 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 शून्य। अब संख्या छ दो चार पाँच छ सात पर ध्यान दें। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में यह छ दो चार पाँच छह सात लिखी जाएगी और इसे छह सौ चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ पढ़ा जाएगा। आइए एक अन्य संख्या एक, दो, तीन, आठ, नौ, शून्य पर गौर करें। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में इसे एक, दो, तीन, आठ, नौ, शून्य के रूप में वर्गीकृत करेंगे। इस संख्या को एक सौ तेईस हज़ार आठ सौ नब्बे पढ़ेंगे। गिनतारा यानी एबकस पर संख्याएँ। गिनतारा गणना के प्रयोग में आने वाला एक यंत्र है। यह अभी भी दक्षिण एशियाई देशों, खासकर चीन में लोकप्रिय है। यह एक आयताकार लकड़ी के खांचे से बना होता है, जिसमें ऊर्ध्वाधर सलाखें लगी होती हैं, जिसमें दाने सरकते हैं और उनकी सहायता से गणना की जाती है। एक धरणी आयताकार के खांचे को दो भागों, छोटा ऊपरी हिस्सा और बड़ा निचला हिस्सा में बांटती है। ऊपरी हिस्से में प्रत्येक सलाख में दो दाने होते हैं और प्रत्येक दाने का मूल्य पाँच होता है। निचले हिस्से में प्रत्येक सलाख में पाँच दाने होते हैं और प्रत्येक दाने का मूल्य एक होता है।
गिनतारा यानी एबकस पर संख्याएँ। गिनतारा की प्रत्येक ऊर्ध्वाधर सलाख का एक मान होता है। सबसे दाएँ तरफ़ की सलाख इकाई मान व्यक्त करती है। उसके बाईं तरफ़ वाली सलाख दहाई मान को व्यक्त करती है और ऐसे ही आगे भी। आइए अब निचले हिस्से में संख्या तीन को व्यक्त करने के लिए इकाई की सलाख पर तीन दाने धरणी की तरफ़ बढ़ाएँ। अब दहाई की सलाख में निचले हिस्से में तीन दाने और ऊपरी हिस्से में एक दाना बढ़ाएँ। ये इसको तीस धन पचास बराबर अस्सी व्यक्त करता है। अब हम निचले हिस्से में सैकड़ा के मान वाली सलाख में दो दाने ऊपर करते हैं, जो 200 व्यक्त करता है। अतः गिनतारे में लगाए गए दाने संख्या दो शून्य शून्य जमा आठ शून्य जमा तीन बराबर दो सौ तिरासी को व्यक्त करते हैं। विस्तारित रूप। अब हम संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखना सीखेंगे। आइए कुछ उदाहरणों से शुरू करें। संख्या तीन सात आठ विस्तारित रूप में इस प्रकार लिखी जाएगी। आइए अब चौसठ हज़ार पाँच सौ बयालीस को विस्तारित रूप में लिखें। स्थानीय मान। आइए किसी संख्या में किसी अंक का स्थानीय मान ज्ञात करना सीखें। उदाहरण स्वरूप, संख्या तीन, चार, पाँच, छह में तीन का स्थानीय मान ज्ञात करें। पहले हम संख्या को विस्तारित रूप में लिख लेते हैं। तीन, चार, पाँच, छह बराबर तीन गुणा एक शून्य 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 जमा चार गुणा एक शून्य शून्य जमा पाँच गुणा एक शून्य जमा छह गुणा एक। अतः अब हम कह सकते हैं कि तीन, चार, पाँच, छह में तीन का स्थानीय मान हज़ार है। आइए संख्या सात, चार, दो, पाँच में चार का स्थानीय मान ज्ञात करें।
हम संख्या को विस्तारित रूप में लिखते हैं। सात गुणा एक हज़ार जमा चार गुणा सौ जमा दो गुणा दस जमा पाँच गुणा एक। अतः चार का स्थानीय मान सौ है। संख्या को शब्दों से अंकों में बदलना। आइए अब संख्या को शब्दों से अंकों में परिवर्तित करें। संख्या चार हज़ार छह सौ बत्तीस पर ध्यान दें। अंकों में ये कुछ ऐसे लिखी जाएगी। चार गुणा एक हज़ार जमा छह गुणा सौ जमा तीन गुणा दस जमा दो गुणा एक बराबर चार हज़ार जमा छह सौ जमा तीस जमा दो बराबर चार हज़ार छह सौ बत्तीस। आइए एक और प्रश्न हल करने का प्रयास करें। आइए हम साठ हज़ार छह सौ पचपन को अंकों में परिवर्तित करें। विस्तारित रूप में ये संख्या कुछ ऐसे लिखी जाएगी। बड़ी और छोटी संख्याएँ। आइए बड़ी और छोटी संख्याओं को पहचानना सीखें। हम दो संख्याएँ लेते हैं। चार, पाँच, आठ, नौ और चार, नौ नौ। हम आसानी से कह सकते हैं कि चार, नौ नौ छोटा है चार, पाँच, आठ, नौ से, क्योंकि चार, पाँच, आठ, नौ चार अंकों की संख्या है, जबकि चार, नौ नौ तीन अंकों की संख्या है। आइए अब दो समान अंकों वाली संख्याओं की तुलना करें। उदाहरण स्वरूप तीन, सात, आठ, नौ और दो, एक, चार, छह। तीन, सात, आठ, नौ बड़ी है दो, एक, चार, छह से, क्योंकि तीन बड़ा है दो से, तब भी जब दोनों अंकों का स्थानीय मान समान है। आइए दो अन्य संख्याओं की तुलना करें। आठ, नौ, सात, एक और आठ, सात, छह, एक। दोनों चार अंकों की संख्याएँ हैं और हज़ार के स्थान वाला अंक भी समान है। ऐसी स्थिति में सौ के स्थान वाले अंकों की तुलना कीजिए, जो कि नौ और सात है, क्योंकि नौ बड़ा है सात से। हम कह सकते हैं कि आठ, नौ, सात, एक बड़ी है आठ, सात, छह, एक से।
आरोही और अवरोही क्रम। अगर हम ये जान लें कि संख्याओं की तुलना कैसे करनी है तो हम उन्हें आरोही यानी बढ़ते हुए क्रम में या अवरोही यानी घटते हुए क्रम में लगा सकते हैं। आरोही क्रम में सबसे छोटी संख्या सबसे पहले रखी जाती है, उसके बाद उससे बड़ी, फिर उसके बाद उससे बड़ी, और यह क्रम चलता रहता है। अवरोही क्रम में संख्याओं को उल्टे क्रम में रखा जाता है, यानी सबसे बड़ी संख्या सबसे पहले। प्रतीकात्मक तौर पर संख्याओं के आरोही क्रम को से कम के चिन्ह से व्यक्त किया जाता है। उदाहरण स्वरूप, तीन नौ शून्य कम है एक आठ दो तीन से, कम है तीन शून्य शून्य पांच से, कम है सात पांच चार शून्य से। इसी तरह अवरोही क्रम वाली संख्याओं को ज्यादा है के चिन्ह से व्यक्त किया जाता है। उदाहरण स्वरूप छह पांच आठ तीन ज्यादा है पांच छह सात आठ से, ज्यादा है दो एक तीन चार से, ज्यादा है एक दो शून्य शून्य से, ज्यादा है चार पांच छह से। आवर्ती गिनती। आवर्ती गिनती हमें बहुत सी चीजों को तेजी से गिनने में सहायता करती है। ये हमें पहाड़ा याद करने में भी मदद करती है। दो की आवर्ती गिनती इस प्रकार होती है। दो, चार, छह, आठ, दस इत्यादि। इसका सीधा अर्थ है कि हम दो स्थान छोड़कर अगली संख्या पर आ जाते हैं। यदि आप ध्यान दें तो देखेंगे कि यहां प्रत्येक संख्या का उसके बगल वाली संख्या से अंतर समान है, यानी दो है। हम दस की आवर्ती गिनती इस प्रकार करते हैं। यदि आप ध्यान दें तो देखेंगे कि यहां प्रत्येक संख्या का उसके बगल वाली संख्या से अंतर समान है, यानी दस है। आइए अब सौ की आवर्ती गिनती करें। यहां प्रत्येक संख्या का उसके बगल वाली संख्या से अंतर सौ है।
हमने क्या चर्चा की? भारतीय संख्या पद्धति में किसी भी संख्या के अंतिम तीन अंक को एक समूह में और उसके पहले के सभी अंकों को दो दो के समूह में वर्गीकृत करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में संख्याओं को दाएँ से शुरू करके तीन तीन के समूह में वर्गीकृत करते हैं। गिनतारा यानी एबकस एक यंत्र है, जिसका प्रयोग गणना करने में होता है। किसी अंक का स्थानीय मान संख्या में उसके स्थान के अनुसार उसके मान को निर्धारित करने में सहायता करता है। आरोही क्रम में संख्याओं को सबसे छोटी संख्या से शुरू करके बढ़ते हुए क्रम में रखा जाता है। अवरोही क्रम में संख्याओं को सबसे बड़ी संख्या से शुरू करके घटते हुए क्रम में रखा जाता है। आवर्ती गिनती हमें बहुत सी चीज़ों को तेज़ी से गिनने में सहायता करती है।